हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Fk guru channel. दोस्तों, बहुत से लोगों का कमेंट आ रहा है कि हज़ार बॉयलर मुर्गी पालने पे कितना पैसा खर्च होगा या कितना बोरा जो है दाना वो खा जाएंगी आपको 35 से 40 दिन के अंदर। तो मैं इस वीडियो में पूरा डिटेल आपको बताऊंगा कितना उनके बीच में खर्च होगा और कितना आपको फ़ायदा होगा और कितना आपको जो मुर्गी, कितना परसेंट आपको मुर्गी जो है मर जाती है। तो चीज़ को बारे में हम पूरा इस वीडियो में डिटेल बताएंगे। और इससे पहले कि चैनल को subscribe नहीं किया है, जल्दी से नीचे जाकर आप चैनल को subscribe कर लीजिए और beal icon दबा दीजिएगा दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगेगा तो जल्दी से एक लाइक आप कर दीजिए दोस्तों। दोस्तों, इस वीडियो में मैं पूरा डिटेल बताने वाला हूँ। इसके लिए मैं चलने वाला हूँ कॉपी कलम पे और वहाँ पे मैं आपको पूरा डिटेल बताऊँगा कि कितने का चूजा अभी चल रहा है, कितना आपको दाना लगेगा और कितना दाना का प्राइस जो है रेट अभी चल रहा है दोस्तों आज के डेट के हिसाब से, और कितना परसेंट लगभग बच्चा जो आती है मर जाती है और कितना आपको बिजली खर्च, कितना आपको दवा में खर्च लगेगा, सब इस वीडियो में आपको डिटेल हम बताएंगे दोस्तों। तो चलिए हम वीडियो पे चलते हैं और वहाँ पे आपको क्लियर बताते हैं। सॉरी दोस्तों, आप कॉपी पेज पे चलते हैं और आपको हम क्लियर बताते हैं जो आपको समझ आ जाएगा। दोस्तों, ये जो मैं आ गया हूँ कॉपी पेन लेकर, तो मैंने पहले से ही लिख लिया हूँ क्योंकि वीडियो लंबा ना हो लिखने में, जो भी डिटेल था मैं पूरा क्लियर इस पर लिख लिया हूँ और ये आप देख रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं बॉयलर ब्रीड के बारे में, जो कि बॉयलर ब्रीड में दोस्तों आपको आ गया को सी ओ डब्ल्यू कोबा 430, 400 है, 400 वाई है दोस्तों, आई बी भी है आजकल जो डेट में चल रहा है बेहतरीन में, और भी कंपनी बहुत सी है कंपनी है, पर ये जो कंपनी जो बेहतरीन है। अब आपको देखना है कि आपके एरिया में कौन सी कंपनी जो बेहतर चल रहा है आपके एरिया में, दो चार पाँच पोल्ट्री फार्म घूमना है तो उस पोल्ट्री मुर्गी को आप लेकर आप पाल सकते हैं। हम लोग एरिया में ये ज़्यादा चलता है तो हम इस पर हम डिटेल आपको बता रहे हैं दोस्तों। अब आज हम बात करने वाले एक हज़ार Desi murgi BoilerMurgi के बारे में। ये देख रहे हैं एक हज़ार मुर्गी के बारे में बात कर रहे हैं। चिक्स दोस्तों एक हज़ार लेंगे अगर पैंतीस रुपये आज के डेट में रेट चल रहा है दोस्तों बॉयलर का, देसी का रेट जो है कम चलता है। तो ये पैंतीस हज़ार का आपको चिक्स हो गया। दाना बात करते हैं तो एक जो मुर्गी है दो के जी होने में तीन के जी दाना खाती है, तीन के जी एक सौ भी खाती है। तो आगे पीछे हम देख लेंगे, तीन के जी यहाँ पे लिखे हुए हैं दोस्तों। तो लगभग एक हज़ार मुर्गी का तीन हज़ार के जी दाना हो गया। आज का रेट जो चल रहा है चालीस का रेट चल रहा है, तो लगभग एक हज़ार बीस हज़ार रुपया आपको दाना का हो गया दोस्तों। वही दाना और दवा प्लस वैक्सीन का बात करते हैं तो चार हज़ार रुपया उसका हो गया। और बिजली का बात करते हैं पंद्रह सौ रुपया आपको पैंतीस दिन का बिजली का ये लग जाएगा लगभग। और अलग अलग एरिया में कुछ कम बेस होता रहता है, सौ दो सौ रुपया होगा दोस्तों। लीटर का बात करें यानी भूसी का जो बिछाते हो तो लगभग दो हज़ार रुपया उसका एक बार में लगेगा दोस्तों। जो सब खर्च है दोस्तों मिलाकर एक लाख बासठ हज़ार पाँच सौ रुपया खर्च आपको आ रहा है। अब यहाँ पे दोस्तों एक हज़ार मुर्गी है और दो के जी होने में उसको जितना ये जो मैं दाना बताया हूँ दो के जी का बताया हूँ, तो दो के जी हो रहा है दोस्तों, तो दो हज़ार के जी आपको यहाँ पे ये मुर्गी हो गया।
अब एक के जी का रेट अगर एक सौ दस रुपया भी चल रहा है, एक सौ बीस भी चला, क्योंकि जब मुर्गी जो मार्केट में अढ़ाई सौ रुपये चला तो उस टाइम मुर्गी जो है डेढ़ डेढ़ सौ रुपये के जी फार्म से बिका है दोस्तों। अभी दो सौ रुपये के जी हो गया है, दो सौ बीस रुपये के जी चल रहा है। तो आज की डेट में एक सौ दस, एक सौ बीस जो रेट चल रहा है, सबसे कम रेट एक सौ दस रुपया लिखे है दोस्तों। तो आपको हो गया एक सौ दस रुपया इंटू दो हज़ार के जी, यानी एक हज़ार मुर्गी का दो हज़ार के जी हो गया दोस्तों। अब यहाँ पे उसका रेट एक सौ दस से हमने दो हज़ार के जी का किया है तो दो लाख बीस हज़ार रुपया हो रहा है दोस्तों। और एक सौ एक लाख बासठ हज़ार जो खर्च आपका जो पालने में हुआ तो वो है दोस्तों, उसमें से आपको जो बेनिफिट हो रहा है पाँच हज़ार पचास हज़ार सात सौ यानी सत्तावन हज़ार सत्तावन हज़ार पाँच सौ रुपये बेनिफिट हो रहा है। अब मैंने बताया था कि तीन किलो एक सौ दाना भी लग सकता था, चार हज़ार दाना का प्लस और भी कुछ खर्च मान लीजिए पेट्रोल उट्रोल का शेड उड में कुछ खर्च हो गया दोस्तों, तो मिलाकर आपको साढ़े सात हज़ार रुपये उसमें से हम हटा दे रहे हैं। पचास हज़ार रुपये दोस्तों आपको बेनिफिट जो है, आपको profit टोटल बेनिफिट आपको लगभग आराम से कुछ कम कुछ बेस आपको एक जो है पैंतीस दिन के अंदर आपको profit जो है आपको पचास हज़ार रुपया आपको एक हज़ार मुर्गी पालकर आपको आराम से हो जाएगा। बहुत से लोग दिखाते हैं कि एक हज़ार मुर्गी इंटू दस रुपया फ़ायदा होगा, यानी दस यानी कि दस हज़ार रुपया, दस हज़ार में दोस्तों कोई बिजनेस मुर्गी का नहीं करता है। अब रहा बात कि अगर आपकी मुर्गी मरे नहीं तो, अगर आपकी मुर्गी में कुछ बीमारी ना हो तो, आपके मुर्गी से अगर आपको पालने का पूरा तरीका मालूम हो तो, या आप ट्रेनिंग लिए हुए तो, तब जाकर ये आपको बेनिफिट आपको मिलेगा। नहीं तो बहुत से फार्म वाले बर्बाद भी हो जाते हैं, क्योंकि उनके पास से वो पालने का तरीका जो है वो नहीं रहता, कुछ मालूम नहीं रहता क्या खिलाना है क्या पिलाना है, तो कुछ आइडिया नहीं रहता है, तो इससे उनको लॉस होता है दोस्तों। मैं पहले आपको बता दे रहा हूँ। और रेट जो है दोस्तों कुछ कम कुछ बेस होगा, मगर ज़्यादा नहीं होगा, दो रुपया चार रुपया आगे पीछे वो होता रहता है। मौसम के हिसाब से मुर्गी भी ग्रोथ करती है, क्योंकि ठंडी में मुर्गी ज़्यादा ग्रोथ करती है और गर्मी में ग्रोथ कुछ कम करती है दोस्तों। तो ये जो रेट है मैं आपको लगभग क्लियर बता दिया हूँ। ये रेट जो है पूरा जो एरिया में चल रहा है, और अभी मुर्गी का जो रेट मार्केट में दो सौ से लेकर दो सौ बीस जो है आपको जो कटर बेच रहे हैं, जो मीट जो बेच रहे हैं कटर दो सौ बीस में चल रहा है, तो उसका अगर हाफ रेट में भी हम निकालते हैं तो कोई ख़राब नहीं है दोस्तों। बशर्ते आपका मार्केट रेट अच्छा होना चाहिए, आपकी मुर्गी कम टाइम में ज़्यादा ग्रोथ करनी चाहिए, दाना अच्छा होना चाहिए और वैक्सीन भी सब अच्छी कंपनी का अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। और भी एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ दोस्तों कि आप लोगों को कि जो भी मुर्गी पाल रहे हैं दाना पर है, चिक्स कभी भी आप अच्छा खरीदिए, पूरा बढ़िया से पता करके खरीदिए, क्योंकि आपको लॉस ना हो।
तो इस सब चीज़ को आपको ध्यान देना है कि हमको अगर मुर्गी फार्म कर रहे हैं तो सब चीज़ के बारे में एक अच्छा तरह से जानकारी कर लेना है दोस्तों। ठंडी भी आ रही है तो ठंडी में हमको कैसे पालना है ये पूरा तैयारी जो है कर लेना है। तो यही था दोस्तों कि आज के बारे में कि आपको इतना रुपया बेनिफिट आपको आराम से हो जाएगा। ट्रेनिंग लेना, ट्रेनिंग ले लीजिए, कुछ जानकारी ले लीजिए फार्म से और एक अच्छा पैसा आप कमा सकते हैं। क्या है कि दोस्तों आपको 35 दिन पालने के बाद से आपको 4-5 दिन जो है फार्म को खाली करना पड़ता है, सफाई उफाई में इसमें टाइम लगता है, तो ये सब चीज़ को आप में खर्च होगा।
दोस्तों और भी हमारा जो वीडियो है कंटिन्यू आ रहा है तो आप देखते जाइएगा। हर चीज़ आपको जो है Desi murgi हो गया या बॉयलर मुर्गी हो गया, सब चीज़ उसमें बताया गया, सब चीज़ एक एक करके क्लियर बताया जा रहा है। ठंडी में कैसे मुर्गी पालना है, गर्मी में कैसे पालना है, बरसात में कैसे पालना है, ये सब चीज़ आ रहा है वीडियो दोस्तों आहिस्ता आहिस्ता। और ठंडी में कैसे रखना है, फार्म को कैसे रखना है, ये जो है पूरा डिटेल वीडियो आ चुका है। तो आप जाके हमारे चैनल पे आप जाकर चेक कर सकते हैं, जो भी आपको वीडियो अच्छा लगे। और वहाँ पे जाकर आप देखिए मुर्गी से रिलेटेड, bakri farm से रिलेटेड और bakri farm से रिलेटेड। तो दोस्तों आप जाकर एक बार ज़रूर देखिए एक बार कि कैसा आपको लग रहा है वीडियो।
तो दोस्तों इस चैनल को अगर subscribe नहीं किया जल्दी subscribe कर लीजिएगा, beal icon दबा दीजिए दोस्तों, क्योंकि हमने आपको सब चीज़ जो है 1000 मुर्गी के बारे में पूरा डिटेल बताया, कितना खर्च होगा, कितना मुनाफा होगा बॉयलर मुर्गी के बारे में। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा जल्दी लाइक कर दीजिए, चैनल को subscribe कर लीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।